हेलो हिप हॉप लिसनर्स, तो कैसे हो आप लोग? तो स्टार्ट करते हैं IKKA से। तो IKKA का मेंस एक्सपी से interview आउट हो चुका है, तो उसमें उनसे MAFIA MUNDEER के बारे में पूछा जाता है, तो वो कुछ ऐसा रिप्लाई करता है।
हनी भाई की यार हमने इज्जत ही करी है। अब I don't know उनको कौन सी बात बुरी लगी किसकी, और बहुत सारी बातें हैं यार जो raftaar के दिल में भी हैं, जो कि उसके नज़रिए से गलत हैं, और मैं उन दोनों की रिस्पेक्ट करता हूँ। और मैं बस यही बोलता हूँ कि यार ना ही लड़े तो अच्छा है। मैं खुद चाहता हूँ कि MAFIA MUNDEER वापस आए, क्योंकि मुझे पता कितना पोटेंशियल है, और मैं, मैं एज एन Artist सबकी रिस्पेक्ट करता हूँ। मैं ज़्यादा किसी के साथ रहा नहीं, मैं raftaar के साथ बहुत रहा हूँ, गोलू के साथ बहुत रहा हूँ, ये मेरे बचपन के दोस्त हैं। मैं ना हनी भाई के साथ इतना रहा, ना मैं बादशाह भाई के साथ इतना रहा। बादशाह भाई के साथ तो मतलब कि मुश्किल से चार बार मीटिंग हुई है ज़िंदगी में मेरी आज तक। ये इतनी सारी तलवारें ना एक मयान में नहीं रह सकती थी। तो अच्छा भी है बुरा भी है यार। मैं तो हमेशा हमेशा ही चाहूँगा कि यार साथ में देखने को मिले और लोगों को, क्योंकि लोग चाहते हैं MAFIA MUNDEER को साथ में देखना, और मेरे ख्याल से सैलाब आ जाएगा जिस दिन ऐसा हुआ तो। बट ठीक है, मैं उन दोनों की रिस्पेक्ट करता हूँ और दोनों के अपने ग्रजेस हैं यार, और मैं उनमें इसलिए नहीं बोलना चाहता क्योंकि मैं जानता नहीं उन चीज़ों को। मैं अपना ओपिनियन इसलिए नहीं देना चाहता क्योंकि अगर मैं दूँ और वो गलत हो तो शायद मैं गलत दिखाई दूंगा।
भारी। पंजाबी Artist भी I think included थे MAFIA MUNDEER में या नहीं? जैसे एक एक तो था दिल्ली वाला पूरा ग्रुप आप लोगों का, ठीक है, वो हो गए लिल गोलू हो गए, आप हो गए और अ, raftaar हो गए और बादशाह जी हो गए, है ना?
हम्म, हम्म, जी,
और एक था पंजाबी Artist का ग्रुप जिसमें अल्फाज, जे स्टार, मनी औजला, निंजा।
अल्फा, जे स्टार, ये ये देखो, जब हम गए थे हमको तो यही सीन पता था कि MAFIA MUNDEER हनी भाई लेके आ रहे हैं और उसमें हम हैं, और बस हमने तो उन्होंने तो टी शर्ट्स बनवा रखी थी कि लड़कों ये पहन के घूमेंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, मतलब आग लगा देंगे मोहल्ले में। और बातों में भरोसा भी था हमको हनी भाई, क्योंकि जिस पैशन, जो पैशन दिखता था हनी भाई के म्यूज़िक में और उनमें, वो हम डिनाई नहीं कर सकते थे कि यार ऐसा नहीं होगा, वो जो बोल रहे हैं वो होकर रहेगा। बाकी उसके बाद मैं सबसे पहले अलग हो गया, उसके बाद चलता रहा, फिर बाद में raftaar हुआ, फिर बादशाह भाई हो गए, फिर गोलू स्टक अराउंड वहीं रह गया और आज भी कर रहा है मेरे ख्याल से हनी भाई के साथ काम। फिर उसके बाद नए लोग आते रहे और मैं सही बताऊँ तो ज़्यादा किसी से मिला ही नहीं, ना मैं जे स्टार भाई से इतना मिला, मनी औजला भाई से इतना नहीं मिला, अल्फाज भाई से मेरी बहुत बात होती है। MAFIA MUNDEER देखो, अगर हनी भाई ने उनको नाम दिया तो वो भी थे, मतलब हैं, थे क्या। और MAFIA MUNDEER जब मतलब हनी भाई के जितने भी लोग रहे हैं मैं उनसे कनेक्टेड था और सबकी रिस्पेक्ट ही करता हूँ मैं। बाकी निंजा भाई से मेरी इतनी कोई बात नहीं है, जबकि मैंने उनका पहला गाना मैंने लिखा था तेरी भाभी है, तो उसका लिरिसिस्ट मैं ही था।
अरे वाह।
और यस, मैं जानता हूँ पहला MAFIA MUNDEER जब हम थे, तो मैं उसी की बात कह सकता हूँ और कर सकता हूँ।